हम बाबा के बने तो हमारा भटकना ख़त्म हो गया। किस किस का भटकना ख़त्म हो गया? हाँ, ख़त्म हो गया। दिल से ऐसे गीत निकलता है, पाना था सो पा लिया, कि अभी भी कुछ पाना है, कुछ चाहना है जिसके पीछे मन भटकता है। किस किस को और कुछ नहीं चाहिए? हाथ उठाओ। ठीक है। <laughs> है ना? तो कई ऐसे भाग्यवान बच्चे भी बाबा के बैठे हैं। तो बाबा हमें देखो, हम दुनिया में हर कोई भटक रहा है, किसके पीछे? वस्तु, व्यक्ति और वैभव के पीछे। कोई मानशान के पीछे भाग रहा है। अब हमारे अंदर ये भटकन क्यों होती है? क्योंकि हम जो चाह रहे हैं और जहाँ से चाह रहे हैं वहाँ से वो मिलता नहीं है, है ना? तो इसलिए हम भटकते चले जाते हैं। तो बाबा हमें कहते हैं कि मैं तुम्हें सर्व प्राप्तियाँ देने वाला हूँ और मैं तुम्हें सर्व संबंधों का सुख देने वाला हूँ। सर्व प्राप्तियाँ और सर्व संबंधों का सुख, जिनके लिए संसार में हर आत्मा भटकती है, वो हमें बाबा देते हैं। लेकिन बाबा हमें कब देते हैं? जब हम बाबा के साथ हर कर्म करते संबंध में रहें, है ना? मान लीजिए किसी के संबंध बहुत मीठे हैं दुनिया में भी, लेकिन अगर उनका मन बुद्धि बिजी है काम में, तो वो संबंध का सुख ले सकते हैं। किसी का बच्चा बहुत प्यारा है, लेकिन सारे दिन बच्चे को देखते ही नहीं, सारे दिन काम करते कर्म कॉन्शियस रहते हैं, बुद्धि योग काम से लगा रहता है, तो बच्चा तो बहुत प्यारा है, उसकी एक मुस्कान थकान ख़त्म कर सकती है, लेकिन उस बच्चे की तरफ देखने की भी फुर्सत नहीं, तो वो जो संबंध का सुख है वो मिलता नहीं। ऐसे ही बाबा हमें कहते हैं कि तुम बच्चे भी जब हर कर्म करते मुझे भिन्न भिन्न संबंधों में अनुभव करेंगे, क्योंकि बाबा तो सर्व संबंधों से हमारे साथ हमेशा रहता है, लेकिन हमें उस संबंध के स्मृति स्वरूप में बाबा के साथ के स्मृति स्वरूप में उस संबंध को अनुभव करना पड़ेगा, है ना। जैसे बाबा आज कहते हैं कि जीवन साथी के रूप में मुझे अनुभव करो। अब बाबा तो कहते हैं मैं तुम्हारा जीवन साथी हूँ, लेकिन जीवन साथी के साथ जो साथ का अनुभव होना चाहिए, उठते बैठते खाते पीते जो हमें एक अनुभव होना चाहिए कि हम अकेले नहीं हैं, मेरा साथी सदा साथ है, वो अनुभव कब होगा? जब हम बाबा की स्मृति स्वरूप में रहेंगे, जब हम याद रखेंगे कि अभी उठते समय बाबा मेरे साथ है, भोजन पाते समय बाबा के साथ भोजन कर रहे हैं, अकेले नहीं कर रहे, कहीं जा रहे हैं तो बाबा के साथ जा रहे हैं। तो जब इस प्रकार से हर कर्म करते हम बाबा के संबंध को स्मृति में रखेंगे, बाबा के साथ को स्मृति में रखेंगे, तो उस संबंध का अनुभव हमें जीवन में होगा। और अगर हम भूल कर बैठे रहेंगे, सब कुछ अकेले अकेले करेंगे, तो बाबा कहेंगे मैं तो बैठा हूँ, तुम अकेले चल पड़ते हो, मैं क्या करूँ। <laughs> है ना। तो वो अनुभव हमें नहीं होगा, क्योंकि सारा कुछ स्मृति के ऊपर है। स्मृति का इंग्लिश क्या है? अवेयरनेस। अगर अवेयरनेस नहीं है तो कुछ भी नहीं है, और अगर अवेयरनेस है तो अनुभव होता रहता है। आज देखो एक बहुत अच्छा एक बहन अपना अनुभव कह रही थी, कहती कि पिताजी हमेशा बहुत ऐसे ताने मारने वाले रहे, माँ को भी और मुझे भी। तो कहती कि जीवन में कुछ भी करती हूँ ना तो डर लगता है कि अगर इसमें असफलता हो गई तो पिताजी ताने मारेंगे। तो कोई भी बात, जैसे कहती कि अभी कोई काम किया उसमें नुकसान हो गया, तो पिताजी ने फट से कह दिया पहले कमाओ फिर पानी में बहाओ। तो कहती वो बात बहुत चुभ गई। तो मैं सोचती हूँ कि मेरा काम इतना अच्छा चल पड़े कि मेरे पिताजी को ताने मारने का मौका ना मिले, है ना। तो मैं आज उनको यही समझा रही थी कि आप अपने जीवन को एक आत्मा के पीछे क्यों इतना ज़ाया कर रहे हैं, <laughs> है ना। एक आत्मा है, उसका संस्कार अगर त्रुटि देखने का है, ताने मारने का है, तो क्या गारंटी है कि अगर आप अपने हिसाब से सक्सेसफुल हो भी गए मान लीजिए आपने बहुत बड़ा भी बिजनेस खड़ा कर दिया, आपने बहुत सफलता भी पा ली, तो क्या ये गारंटीड है कि जिसको आप सफलता समझते हैं और जिसको आप समझते हैं कि इस बात में तो वो ताने नहीं मार सकते, उसमें वो नहीं मारेंगे? <laughs> हो सकता है कुछ ढूंढ कर उसमें भी कुछ कह दे, क्योंकि जिसका संस्कार जैसा होता है वो कोई ना कोई बात ढूंढ ही लेता है। तो आप किस भय में जी रहे हैं और आप किस चक्कर में पड़े हैं? तो कहती फिर मैं क्या करूं? कहती माँ बाप ही तो सबसे बड़े होते हैं। तो मैंने कहा किसने कहा माँ बाप सबसे बड़े होते हैं? <laughs> वो तो लौकिक माता पिता है। तो, तो वो बहन ज्ञान में नहीं है। तो मैंने उनको कहा ऐसे तो चौरासी माँ बाप रहे हैं आपके, <laughs> वो तो चौरासी में से एक है, लेकिन जो हमारा एक पिता है वो तो आत्मा का पिता परम पिता है। तो उस परम पिता की स्मृति में रहो, इस लौकिक पिता की स्मृति में मत रहो। ये तो बस एक आत्मा है और उस आत्मा का जो भी संस्कार है उसको रहम दिल होकर देखो कि ठीक है, ये इनका पाठ है, ये इनका संस्कार है, लेकिन अपने परम पिता की स्मृति में रहो, जो परम पिता सदा हमें स्वीकार करता है, प्यार करता है, कदम कदम पर हमें आशीर्वाद देता है। आप देखो बाबा हमें मुरलियों में कहते हैं बच्चे ने अभी कर्म नहीं किया है, संकल्प किया है तो भी मुबारक हो, है ना। बाबा कहते शुभ बोला ना उसकी भी मुबारक हो, ढेरों मुबारक हो, है ना। जितना <laughs> बाबा तो सफलता हो या हम कर्म में लाए उसके लिए भी हमें नहीं ये कहते, वेट नहीं करते कि भाई करें तो पहले फिर मुबारक लेंगे। बाबा तो हमें कहते संकल्प कर दिया ना, तुमने लिख के दे दिया, उसी की ढेरों मुबारक हो। तो मैंने कहा जब एक परम पिता इतना प्यार लुटा रहा है तो उस परम पिता की स्मृति में क्यों नहीं हर कर्म करते हो? हर कर्म में जब लौकिक पिता की स्मृति में रहते हो तो कितना भय आप अपने मन मनसा में जैसे उत्पन्न कर रहे हो। और वही अगर परम पिता की स्मृति में करें तो कितनी दुआओं का, छत्र छाया का, शक्ति का अनुभव करेंगे। तो बाबा हमें कहते हैं कि हर संबंध में, हर संबंध में, क्योंकि आज क्या है, हर एक संबंध कैसा है आज, हर एक संबंध आत्मा के साथ, पतित आत्मा के साथ है ना। तो पतित आत्मा क्या है, बड़ी अनप्रेडिक्टेबल होती है, कभी तो ठीक रहेंगे, कभी बिल्कुल परिवर्तन हो जाएंगे, फिर उनका कुछ शरीर का भी ठिकाना <laughs> नहीं है, कभी शरीर छोड़ दिए। तो ऐसे में बाबा हमें कहते हैं अब तुम हर संबंध, हर डिफरेंट अलग-अलग कर्म में आते सर्व संबंधों से मेरा हाथ और साथ अनुभव करो। आप देखो जैसे साजन की आज बात करते हैं बाबा, या जीवन साथी की बात करते हैं तो मुझे एक माता कहती थी कि मेरे जो युगल है ना दीदी, उनको सिर्फ मेरे पैसों से मतलब है। जैसे मेरी सैलरी आएगी उनको बस सैलरी का हिस्सा चाहिए <laughs> उनको और कोई चीज़ से मतलब नहीं, मेरा दुख सुख, मुझे कैसा लग रहा है, मेरा अच्छा बुरा, उनको कोई लेना देना नहीं है। वो कहती बस उनका पैसों का रिश्ता है, वो सैलरी आती है तो मुझसे सैलरी मांगते हैं और कुछ नहीं उनका मेरे से संबंध है। तो आप सोचो कि वो कहती कि मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं अकेली हूँ दुनिया में, है ना। तो अब आप सोचो कि मैंने फिर वो माता भी ज्ञान में है, तो क्या है कि बाबा जो जीवन साथी है उसके साथ का अनुभव नहीं करते, है ना। बाबा के साथ खाना, उठना, बैठना, दिल की हर बात सुनाना, जीवन साथी कैसा होता है, है ना, ऐसा होना चाहिए कहते हैं। आप उससे दिल की हर बात खुलकर कर सके। लेकिन ये जो बात कही जाती है किसी मनुष्य के लिए नहीं कही जाती <laughs> क्योंकि मनुष्य को दिल की खुल के बात कहेंगे तो वो जिस दिन क्रोध होगा उस दिन खुल के वो बात आपको सुनाएंगे <laughs> कि आप तो ऐसे हो, ऐसे हो, ऐसे हो। तो इसीलिए मनुष्य के लिए बातें नहीं कही जाती, ये बातें किसके लिए कही जाती हैं? हाँ, शिव साजन के लिए। बाबा हमारा जीवन साथी, बाबा कहते हैं। लेकिन अगर उस स्मृति स्वरूप से नहीं चलते, दिन भर में रोज़ देखो बाबा कहते हैं जैसे बाबा के साथ प्राप्तियों का अनुभव रोज़ करना है, ऐसे हर दिन के कर्म में बाबा के साथ संबंध का भी अनुभव करना है। और ये सब भी मेहनत की बात है, क्योंकि आप देखो जैसे हम देहधारी को सारे दिन मिस करते हैं, है ना, छोटी छोटी बातों में देखेंगे, देखो अभी ये उठे मुझे तो कुछ कहा नहीं, अभी ये चल दिए मुझे तो बताया नहीं, या कुछ लाए तो मुझे तो दिखाया नहीं। तो हर बात में देहधारी के लिए जैसे संकल्प चलते हैं कि ऐसा करना चाहिए था पर ऐसे नहीं किया। ये संकल्प क्यों चलते हैं? संस्कार अनुसार चलते हैं, क्योंकि देहधारी से वो संबंध का जैसे एक संस्कार बना हुआ है और वो जो संस्कार है वो आज दुख दे रहा है। लेकिन बाबा के साथ सर्व संबंधों की अनुभूति करने का हमारे अंदर कोई विशेष संस्कार नहीं है अभी, तो इसीलिए हमें उस संस्कार को अभी डेवलप करना होगा। उसके लिए थोड़ा पुरुषार्थ लगता है, है ना। बाबा को साथ रखकर चलना, क्योंकि बाबा तो निराकार है ना, तो बाबा को साथ रखकर चलना, इसका अभ्यास करना पड़ता है। मुझे याद है जब मैं शुरू शुरू में ज्ञान में आई तो बाबा को जैसे आज बाबा कहते हैं ना कि कोई चैलेंज आता है तो मास्टर सर्वशक्तिवान के रूप में बाबा को साथ रखो। तो अभ्यास तो था नहीं तो पहले पहले प्रैक्टिस करने लगी। तो क्या हुआ कि एक बड़ा कॉलेज था तो उसके प्रिंसिपल को निमंत्रण देना था आ, किसी प्रोग्राम में आने का। तो मुझे वो सेवा दी गई थी कि आप जाकर उनको इनवाइट कर लेना। तो मैंने सोचा कि अब अपने कॉलेज के प्रिंसिपल से भी कभी बात हुई नहीं होगी, है ना? क्योंकि कॉलेज के प्रिंसिपल से कौन बात करता है। अब किसी कॉलेज में प्रिंसिपल से जाके पहली बार बात कर रहे थे, या आयु भी छोटी थी, इतना अनुभव भी नहीं था। तो मैंने सोचा कि चलो सर्वशक्तिवान बाबा साथ है तो बाबा को साथ ले जाते हैं और फिर आ, मिलने चलते हैं। तो बाबा को साथ लेकर गई। अब मुझे वो पूरा डिस्टिंक्टली याद है, बाबा को साथ में लेकर गई तो ऑटो में बैठी तो बाबा को भी साथ बिठाया, है ना, वहाँ उतरी भी तो बाबा को साथ उतारा। <laughs> फिर हमें वेटिंग रूम में बिठाया था थोड़ी देर, तो बाबा को भी साथ लेके वेटिंग रूम में बैठी, बाबा से शक्ति लेती रही। फिर एकदम से उन्होंने बुलाया कि अब आप अंदर आइए, तो बाबा को छोड़ दी और अंदर चली गई, है ना। <laughs> तो बाबा वेटिंग रूम में बैठा है और मैं अंदर चली गई। तो फिर जब जाकर बैठ गई और फिर होश आया थोड़ा, तो मुझे याद आया अरे बाबा को तो लाई ही नहीं, वहीं छोड़ाई। फिर उसके बाद मुझे आया अंदर से कि अच्छा संकल्प से बुलाएंगे तो भी आ जाएगा बाबा, तो फिर संकल्प से बुलाया। <laughs> फिर बाबा को बाजू वाली कुर्सी में बिठाया, उसके बाद फिर उनसे बातचीत की। तो ये मैं आपको एक रमणीक अनुभव सुना रही हूँ कि शुरू शुरू में क्या होता है कि जब अभ्यास नहीं होता तो ऐसे अभ्यास करना पड़ता है, फिर धीरे धीरे आपको अनुभव होने लगता है। और जब अनुभव होने लगता है तो ये अभ्यास इस प्रकार का नहीं होता जैसा अभी सुनाया। फिर वो अभ्यास जो है, वो जो अनुभव है, वो बड़ा स्मूथ होता है कि आप बाबा को हर हर संबंध में अलग-अलग परिस्थितियों में अनुभव करने लगते हैं। जब आपको लगता है कि हाँ बाबा और मैं ही हैं और भिन्न-भिन्न संबंधों में बाबा के साथ हम सारे दिन में चल रहे हैं। तो बाबा कहते हैं इस प्रकार से, क्योंकि मेरा जो जीवन का अनुभव है, मनुष्य आत्मा संबंधों के बिना बहुत नीरस हो जाती है, है ना। कोई अकेले नहीं रह सकता, है ना। दुनिया में तो कहते हैं कि man is a social animal, अब हम एनिमल तो है नहीं, लेकिन सोशल ज़रूर है। <laughs> तो हमें ज़रूर है कि हमें संबंधों के का आधार चाहिए। लेकिन हम जो आज तक सोचते थे कि हमारा संबंध आत्माओं से है और आत्माओं से वो अपेक्षा रखकर आत्माओं के पीछे भागते थे, तो उससे सिर्फ दुख ही दुख मिला, क्योंकि आत्माएँ शक्तिहीन हैं और शक्तिहीन से कुछ एक्सपेक्टेशन करेंगे तो दुख ही होगा। लेकिन बाबा को जब हम पहचानते हैं और बाबा से सर्व संबंध का अनुभव करते हैं, और ये मेरी खास आपसे एक जैसे रिक्वेस्ट समझ लीजिए कि बाब इस चीज़ को कभी अंडर एस्टिमेट नहीं करना, इसको ज़रूर अपने जीवन में लाना कि सिर्फ बाबा से ज्ञान सागर की तरह नहीं या शांति के सागर की तरह नहीं या ऐसे कनेक्ट नहीं करना कि सिर्फ बाबा से गुणों के आधार से या शक्तियों के आधार से, लेकिन बाबा से संबंध के आधार से भी हमें कनेक्शन बनाना या योग करना बहुत ज़रूरी है। और योग करना माना सिर्फ बैठ के नहीं, लेकिन हर कर्म करते बाबा के साथ संबंध का अनुभव। मुझे याद है जब मैं ज्ञान में आई थी तो एक माता थी, तो माता ना जैसे उनकी जो बातचीत होती थी बड़ी ऐसे जैसे ज़्यादा ब्राह्मणों वाली भाषा नहीं बोलती थी वो, बहुत सरल और वैसे बड़ी ऑर्डिनरी तरह से बातचीत करती थी। लेकिन मैंने उस माता को बहुत ऑब्ज़र्व किया, वो ढाई ढाई बजे उठ जाती थी, बड़े प्यार से बाबा के लिए भोग बनाती थी। उसकी शरीर की आयु लगभग पचपन वर्ष थी, लेकिन पूरा पूरा ब्रह्मा भोजन बना लेती थी, उसको थकान नहीं होती थी। तो जैसे मैंने उसको देखा कि इतना अच्छा इसका बाबा के साथ जो ये संबंध है इतना अच्छा है, तो मैं थोड़ा नोटिस करने लगी कि ये क्या करती है। तो क्या करती थी, दूध चढ़ाती थी और कहती थी बाबा देखना मैं आ रही हूँ, है ना। फिर दौड़ के जाएगी, कुछ काम करेगी, फिर आएगी, फिर कहेगी अरे बाबा अच्छा है तुमने दूध देख लिया, जला नहीं, दो दिन जल गया था, क्या कर रहे थे बाबा तुम ध्यान नहीं देते हो, नुकसान हो जाता है, फिर मैं डांट खाती हूँ। तो ऐसे ना <laughs> बड़े रमणीक तरीके से वो बाबा से हर बातचीत करते करते सारे दिन सिर्फ मन ही मन में नहीं, ऊपर से भी जैसे बोलती रहती थी और बाबा के साथ हर बात करती थी, है ना। और कोई चीज़ मिस हो जाएगी तो बाबा को कहेगी बाबा थोड़ा इशारा नहीं दे सकते थे, अभी देखो आपकी वजह से डांट पड़ गई, आप मुझे इधर बिज़ी कर देते हो और उधर देखो मुझे डांट पड़ गई। तो इस प्रकार से हर संबंध में बाबा के साथ बड़े रमणीकता से चलती थी। और मैंने उसको देखा कि उसका जो बाबा के साथ संबंध था ऐसे ऑफिशियल नहीं था, बड़ा पर्सनल सा संबंध था, बड़े प्यार से वो बाबा से कनेक्ट करते थे। और इसी कारण उसकी जो जीवन थी वो बड़ी सहज योगी जीवन थी, है ना। तो एक दिन मैंने उसको ऐसे ही बातों बातों में पूछा कि आपका ये जो संबंध है बाबा से बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा अनऑफिशियल सा है, ऐसे फॉर्मेलिटी नहीं है इसमें। तो कहती अरे मेरा बाप है, उससे क्या फॉर्मेलिटी <laughs> करनी है। तो तो मुझे लगा हाँ सच में बाप है, इससे क्या फॉर्मेलिटी करनी है। तो इस प्रकार से बड़े रमणीक विधि से वो बाबा से कनेक्ट करते थे। और ये मैं आपको एग्जाम्पल्स इसलिए सुना रही हूँ क्योंकि इन चीज़ों को हमने, हमें जीवन में बहुत प्रेरणा मिली इनसे। और बाबा भी इसीलिए कहते हैं कि जब तुम मेरे साथ सर्व संबंधों का भिन्न भिन्न कर्मों में भिन्न भिन्न संबंधों का अनुभव करोगे, जैसे बाबा ने आज कहा कभी मुझे बच्चे की तरह अनुभव करो, है ना। तो जैसे बच्चा होता है आसपास तो माता पिता को क्या होता है कि कोई भी ज़रूरत हुई तो बच्चे को एकदम से कहते हैं, है ना। तो बच्चा उनका ध्यान रखता है, या बच्चे के लिए ये होता है कि ये हमारे बुढ़ापे का सहारा है। तो बाबा कहते हैं उस प्रकार से देखो, जैसे मनुष्य क्या कहता है कि माता पिता तो चले जाएंगे, युगल भी हो सकता है हमसे पहले चले जाएं, लेकिन बच्चे रहेंगे हमारा ध्यान रखने के लिए। तो बाबा कहते हैं मुझे बच्चे की तरह समझो कि मैं तुम्हारी पालना अंत तक करूँगा, तुम बूढ़े भी हो जाएंगे शरीर से तो भी तुम्हारा अंत तक साथ दूंगा। तो बाबा कहते हैं उस प्रकार से। लेकिन बाबा ये भी कहते हैं देखो संबंध जो होता है ना वो दो तरफा होता है, संबंध कभी एक तरफा नहीं होता। अब जैसे बाबा ने आज कहा सखा या सखी की तरह बाबा को याद करो। अब आप देखो कि आपका सखा है, आप जब भी उसे बुलाते हो आ जाता है, लेकिन वो जब आपको बुलाता है आप नहीं जाते। <laughs> तो कितने दिन आएगा सखा, आएगा वो संबंध चलेगा नहीं। तो बाबा कहते हैं कि, कहते हैं ना फ्रेंड्स are for ever, कि जब भी आप उसकी, उसको आपकी ज़रूरत है तो आप उसके लिए रहो, और आपको उसकी ज़रूरत है तो वो आपके लिए रहे। इस प्रकार का ये जो संबंध है ये हमें बाबा से रखना पड़ेगा। वरना क्या है, आप विचार करके देखो, आपका कोई मित्र है, आपने उसे तीन बार पुकारा, वो तीनों बार आया, लेकिन उसने आपको तीन बार पुकारा, आप नहीं गए, उसके बाद आप उसे पुकार सकेंगे? आपके अंदर इतना बल होगा, इतना कॉन्फिडेंस होगा कि आप उसे पुकारें? नहीं पुकारेंगे। इसीलिए बाबा हमें कहते हैं कि संबंध इस तरह से निभाओ कि तुम्हें भी कॉन्फिडेंस रहे कि ये मेरा जीवन साथी है। बाबा हमारा जीवन साथी, हम बाबा के जीवन साथी नहीं है क्या? हमें भी तो उस प्रकार से बाबा के साथ चलना पड़ेगा। बाबा कहते तुम मुझे बच्चा बनाओ तो मैं बच्चे का फ़र्ज़ अदा करूँगा, तो तुम भी तो मेरी जिम्मेवारी उठाओ ना। अब बच्चा ऐसा थोड़ी है कि बच्चे को भूख लगी तो भोजन नहीं खिलाया, बच्चे को आवश्यकता हुई तो कुछ किया नहीं उसके लिए, लेकिन बच्चे को जब पुकारा तो बच्चा चला है, ऐसा तो नहीं होता। तो बाबा हमें कहते हैं कि जब कर्मों में हम बाबा के साथ संबंध में चलते हैं तो वो कर्म भी प्रैक्टिकल होता है, संबंध भी प्रैक्टिकल होता है, और उस संबंध की प्राप्ति भी बहुत प्रैक्टिकल होती है। तो बाबा कहते हैं इस प्रकार से मेरे साथ सर्व संबंधों में चलो।
और जो मेरा निजी अनुभव है कि अगर हम बाबा के साथ सर्व संबंधों में ही रहकर चलते हैं तो हमारे जीवन में बहुत रमणीकता, भरपूरता और सच में ऐसा अनुभव होता है कि हम बहुत भाग्यवान हैं, जैसे हमारे पास सब कुछ है। तो बाबा कहते हैं मनुष्य आत्मा को चाहिए ही क्या, प्राप्तियाँ चाहिए और संबंध चाहिए। दोनों बाबा देते हैं, लेकिन दोनों को हमें लेना पड़ेगा। तो बाबा ज्ञान का खजाना लुटाते हैं, लेकिन उस ज्ञान को धारण तो करना पड़ेगा ना। अब बाबा ने ज्ञान का खजाना लुटाया, हमने मुरली एक कान से सुनी, दूसरे से निकाल दी, धारणा के सार तक याद नहीं है और विचार सागर मंथन की तो भूल ही जाओ। तो प्राप्ति का अनुभव करेंगे क्या? <laughs> नहीं करेंगे ना। देखो, एक कन्या है, छोटी है, तो उसकी उसकी बाबा के साथ बहुत लगन है। तो इतनी लगन है कि कभी-कभी देखकर ना बिलीव नहीं होता, क्योंकि क्या है ना <laughs> संसार में इतना पतितपना है कि कभी-कभी लगता है इतनी लगन किसी की कैसे है। तो मैं आज ऐसे ही भाई से बात कर रही थी, तो मैंने कहा इतनी लगन है उसकी, देखकर कभी-कभी ना विश्वास नहीं होता कि इतनी लगन इतने छोटे समय में हो जाती है। तो भाई मुझे कहते हैं वो ना विचार सागर मंथन करती, उसकी विशेषता क्या है, वो पढ़ाई पर विचार सागर मंथन करती है। वो कई बार ये बात करती है, जैसे हम बैठे रहते हैं ना तो मुझे कई बार ये बात कहती है, आज बाबा ने ऐसे कहा तो मैं विचार कर रही थी कि हम तो ये करते हैं तो फिर तो हम गलत करते हैं ना भाई जी, ये बात तो ऐसे नहीं होनी चाहिए। तो वो कहती कि जब वो विचार सागर मंथन करती है तो विचार करो कि उसको ज्ञान रतन कितने धारण होंगे। तो मैंने कहा तो ये बाकी कुछ नहीं करते हैं क्या? <laughs> तो मुझे कहते हैं नहीं करते होंगे इसीलिए धारण नहीं होता, क्योंकि कोई विचार सागर मंथन करे तो आप सोचो एक ही ज्ञान रतन तो लाखों रुपए का है ना। वो वो जो आत्मा है वो कितनी भरपूर हो जाए, उस आत्मा को तो सेवा के सिवाय कुछ सूझे ही ना, क्योंकि उसकी आंतरिक भरपूरता इतनी हो जाए। तो बाबा कहते हैं ये जो ज्ञान रतन है मैं तुम पर लुटाता हूँ, मैं तुम्हें प्राप्ति देता हूँ, पर तुम्हें लेनी भी तो पड़ेगी। मैं तुम्हें शांति दे रहा हूँ, लेकिन शांति कैसे मिलेगी? जब हम अपने शांत स्वरूप में स्थित होकर शांति सागर को याद करेंगे, है ना। अगर हम शांत स्वरूप में स्थित होकर शांति सागर को याद नहीं करेंगे तो शांति का अनुभव हमें होगा कैसे, शांति का खजाना मिलेगा कैसे? तो इसीलिए बाबा कहते हैं देने वाला तो लुटा रहा है, चाहे सर्व गुणों के हिसाब से, शक्तियों के हिसाब से।
या सर्व संबंधों का सुख भी हमें दे रहा है, लेकिन उसको प्राप्त करने के लिए, झोली भरने के लिए हमें सही विधि अपनानी पड़ेगी। अगर हम विधिवत संबंध में नहीं रहते, अगर हम विधिवत बाबा से हर एक प्राप्ति नहीं करते, अब कोई सोचे योग में रहने से ज्ञान मिल जाएगा, नहीं, ज्ञान रतन के लिए हमें मुरली पर ध्यान देना पड़ेगा। अच्छा, कोई कहे मुरली सुनने से शांति मिल जाएगी, नहीं, उसके लिए योग करना पड़ेगा। कोई कहे कि बाबा को सिर्फ याद करने से शक्ति मिलेगी, हाँ शक्ति मिलेगी, लेकिन साथ में उस शक्ति स्वरूप से परिस्थितियों को पार भी करना पड़ेगा, क्योंकि शक्ति सिर्फ मिलती नहीं है। जैसे मान लीजिए कि आपको एक शक्ति, एक, आप जिम गए, जिम का इक्विपमेंट रखा है, आप शक्ति बढ़ा सकते हैं उससे, लेकिन आपको उस पर वो एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। ऐसे ही बाबा कहते हैं अपने शक्ति स्वरूप से जब बाबा से शक्ति लेंगे और उस शक्ति को प्रैक्टिकल विघ्नों में उस शक्ति का स्वरूप बनकर कर्म में आएंगे, तब शक्ति स्वरूप आत्मा बनेंगे। तो हर एक चीज़ की विधि है। बाबा हमें सर्व खजाने दे रहे हैं, सर्व संबंधों का सुख दे रहे हैं, लेकिन जब विधिवत हम उन खजानों को धारण करें और सर्व संबंध को अनुभव करें, तब आत्मा के अंदर भरपूरता की स्थिति होगी। और ऐसी आत्मा के अंदर एक नशा खुशी होगी, वो भी स्थायी, कि मेरे जैसा भाग्यवान इस दुनिया में और कोई भी नहीं, और पाना था सो पा लिया। अच्छा, अब बाबा हमें आज और एक बहुत अच्छी बात कहते हैं। इस ड्रामा में सबको देखते हुए हमें रहम दिल और कल्याणकारी रहना है, क्योंकि ड्रामा ही ऐसा बना हुआ है, किसी का कोई दोष नहीं है, है ना, किसी का कोई दोष नहीं है। आप इस बात को समझते हैं कि हर आत्मा जो भी कुछ करती है वो उसकी प्रोग्रामिंग में है, है ना। और जब किसी की प्रोग्रामिंग ही ऐसी है, उसके ड्रामा की नूंद ही ऐसी है, तो जो बात आपको रॉन्ग लग रही है उसको तो पता ही नहीं कि वो रॉन्ग हो भी सकती है, क्योंकि उसकी बुद्धि में तो उतना ही है, उसकी बुद्धि की सीमा ही इतनी है। तो बाबा हमें इसीलिए कहते हैं कि किसी भी बात को देखते या सुनते या किसी के व्यवहार को देखते कभी किसी को ये नहीं सोचो कि ये दोषी है, समझो कि ये इनका पार्ट है। जो भी जो कुछ कर रहे हैं वो उनका पार्ट है। ऐसा नहीं कि किसी को हम दोषी ठहराएंगे या किसी को बार-बार कहेंगे ये आपकी गलती है, ये आपकी गलती है, तो कोई वो उस बात को समझ कर और उस गलती को ठीक कर लेंगे, है ना। देखो, एक बहन थी, एक सेंटर पर रहती थी, सारे दिन कुछ भी सेवा नहीं करती थी।
खाली खाती थी और सोती थी, है ना। तो <laughs> उसको कितना भी कहें कि आप अपना भाग्य बिगाड़ रहे हो, कर्जा चढ़ा रहे हो, ये वो जो भी कहो, लेकिन उसको कुछ भी समझ में नहीं आता था। वो वही टस की मस नहीं होती, वो वही करती रहती थी। और धीरे धीरे कहने वाले को समझना पड़ा कि वास्तव में ये इसका पार्ट है और हम अपनी <laughs> हम अपना पाप कर्म बना रहे हैं। <laughs> और फिर उसको छोड़ दिया कि भाई तुम्हें जो करना है करो। तो इस प्रकार से बाबा हमें कहते हैं किसी का कोई दोष नहीं है ना। कई बार हम देखो भाई बहनें भी कोर्स करते हैं, क्लास करते हैं, हम कहते हैं कि भाई योग का चार्ट रखो, योग का चार्ट सबमिट करो, अमृत वेला उठो या पवित्रता की धारणा करो या कुछ ना कुछ यज्ञ सेवा करो, लेकिन उसी बहन की तरह टस से मस नहीं होते <laughs> है ना। कर नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे। अब नहीं करेंगे तो उसमें ऐसा नहीं है कि आप पचास बार कह देंगे तो कोई समझ में आ जाएगा। हाँ, बाबा कहता है और बाबा के कहने से, मुरली से, मंथन से जिसको जो प्रेरणा मिलती है वो मिलती है, बुद्धि का ताला खुलता है, करने लग पड़ते हैं, वो अलग चीज़ है। लेकिन अगर आप अपनी देह अभिमान से, जैसे कि अगर मुझे तकलीफ़ है किसी के ना करने से और मैं उस तकलीफ़ के आधार से किसी को पचास बार कहूँ तो उसे समझ में नहीं आ जाएगा। इसीलिए बाबा हमें कहते हैं कि एक तरफ तो हमें पुरुषार्थ कराने की प्रेरणा भी देनी है, एक तरफ हमें हर एक आत्मा को श्रीमत सुनानी है, मुरली सुनानी है, मंथन भी समझाना है, वो सब ठीक है। लेकिन दूसरी तरफ हमें ये भी समझना है कि हमारी रहम दिल या कल्याणकारी वृत्ति में अंतर ना आ जाए। ऐसा ना हो कि हम किसी को दोषी समझकर कहने लगे। आपने दोषी दृष्टि देखी है ना, हाँ, दोष की वृत्ति, ये गलत है, है ना, या ये ये बद, कई कहते हैं बदमाश है <laughs> ये जानबूझ के नहीं करते, है ना। तो वो जो दोष की दृष्टि होती है, दोष की वृत्ति होती है, उस दोष की दृष्टि या वृत्ति से हमें बहुत सावधान रहना है। हमें ये समझना है कि किसी का कोई दोष नहीं है। हाँ, वो अलग बात है कि बाबा की जो श्रीमत है वो कहने का बाबा ने हमें फ़र्ज़ भी दिया है और अथॉरिटी भी दी है, तो वो श्रीमत हम किसी को सुनाएं, लेकिन श्रीमत सुनाते वक्त हमारी वृत्ति और दृष्टि कैसी होनी चाहिए? रहम दिल और कल्याणकारी की। और वो रहम दिल और कल्याणकारी की वृत्ति दृष्टि कब होगी? जब अंदर ये पक्का होगा कि किसी का कोई दोष नहीं है। और जहाँ आप किसी को दोष समझते हैं ना, तो उस दोषी दृष्टि या दोष की वृत्ति के से जब आप किसी को कहते हैं तो वो बात उनको दुख देने लगती है।
है ना? तो बाबा इसीलिए हमें कहते हैं कि हर आत्मा को प्रेरणा भी देनी है, पुरुषार्थ के लिए समझ भी देनी है, बाबा की श्रीमत भी सुनानी है, लेकिन साथ साथ रहम दिल और कल्याणकारी भी रहना है। समझना है कि ड्रामा में हर एक का अपना पार्ट है, हर एक की अपनी बुद्धि की सीमा है, और उस बात को समझकर अपने अंदर ये नहीं रखना है कि कोई गलत है या कोई जानबूझकर नहीं करता। उस वृत्ति दृष्टि को भूलकर फिर हर एक को प्रेरणा देनी है। तो ये बाबा समझाते हैं। और फिर बाबा आज हमें कहते हैं कि हम आत्माएँ जब पुनर्जन्म लेते हैं तो जो हम विकर्म करते हैं वो विकर्म हमारे संस्कार बन जाते हैं और उन्हीं संस्कारों के आधार से हम कर्म भोग का अनुभव करते हैं, है ना। अब विचार करो, सतयुग में <clears throat> क्या जन्म नहीं होगा? सतयुग में क्या मृत्यु नहीं होगी? सतयुग में क्या सम, क्या तन नहीं होगा, मन नहीं होगा, धन नहीं होगा? सब कुछ होगा, लेकिन दुख का अनुभव क्यों नहीं होगा? क्योंकि वहाँ संस्कार पवित्र है, है ना, क्योंकि वहाँ संस्कार पवित्रता के हैं। तो कर्म भोग का अनुभव किस लिए होता है? अब सतयुग में भी तो शरीर छूटेगा ना किसी का, है ना। तो शरीर जब छूटेगा तो रोना क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मोह का संस्कार नहीं है। और यहाँ शरीर छूटता है तो रोना क्यों आता है? मोह के संस्कार के कारण, है ना। सतयुग में भी तो आयु बूढ़ी होगी, शरीर बूढ़ा होगा, लेकिन उस बूढ़े शरीर के होने से चिंता नहीं होगी कि कल ये छूट जाएगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वो संस्कार नहीं है। तो बाबा कहते हैं जो भी हम कर्म भोग का अनुभव करते हैं, दुख का अनुभव करते हैं, वो किस वजह से करते हैं? अपने संस्कारों के कारण। इसीलिए इस समय बाबा कहते हैं हम पवित्र बने और पवित्रता के ऐसे संस्कार धारण करें। पवित्रता के संस्कार क्या होते हैं? मैं आत्मा हूँ, देह से न्यारी हूँ, मैं संबंध निभाती हूँ, पर मैं संबंध मेरा अस्तित्व नहीं है, मैं माँ नहीं हूँ, पिता नहीं हूँ, ये मेरा रोल है, मेरे सर्व संबंध एक पिता से है। तो बाबा कहते पढ़ाई, योग और धारणा के आधार से हम अपने संस्कारों को ऐसा पवित्र बनाएं कि कल सतयुग में हमें कर्म भोग का अनुभव ना हो। और अभी जो भी कर्म भोग का अनुभव होता है वो इस कारण से होता है क्योंकि हमारे अंदर संस्कार है, जिसके अंदर इच्छा का संस्कार है, है ना, जीत पाने की इच्छा है, उसको हार कितनी तकलीफ देती है, है ना। मुझे एक बहन कहती थी, मैं जब से ज्ञान में आई हूँ दीदी, मिट्टी छुई तो भी सोना हो गया। ठीक है, कहती दस वर्ष हो गए मुझे ज्ञान में, जो संकल्प किया वो हुआ, लेकिन अभी दो वर्ष से ना मेरा बाबा से विश्वास उठता जा रहा है, क्योंकि दो वर्ष से जो चाहती हूँ वो होता नहीं है। <laughs> तो आप विचार करो, तो मैंने उसको कहा आठ वर्ष मिट्टी को सोना बनाया बाबा ने तो भी क्या हो गया, विश्वास तो पक्का हुआ नहीं आपका। <laughs> तो बाबा ने भी आप पे लगता है गिव अप कर दिया <laughs> कि इसको आप कब तक भरोसा दिलाते रहे। तो बाबा कहते हैं ये जो संस्कार है हमारा, अब मानो हम हर समय मान अपमान या हार जीत में पड़े रहें, तो भले ही आठ वर्ष तक वो कहती है कि मुझे सफलता ही सफलता मिली, लेकिन नौवें वर्ष में भी वो दुख का अनुभव कर रही है। क्यों? क्योंकि सिर्फ प्राप्ति के आधार से बाबा से जुड़ी है, वास्तव में संस्कार परिवर्तन नहीं किया, ज्ञान को धारण नहीं किया, योग नहीं किया। योग किया भी तो प्राप्ति की इच्छा से किया। इसी कारण आज भी कर्म भोग का अनुभव होता है। वरना आप सोचो कि बाबा तो हमें ज्ञान योग के आधार से सर्व प्राप्तियां देते हैं और इतना भरपूर कर देते हैं कि हमारे सारे पतित संस्कार बदल जाते, और फिर चाहे मान अपमान का पेपर आए, दुख सुख का आए, जीवन मृत्यु का आए, हम बच्चों को कभी कर्म भोग का अनुभव नहीं होगा। तो बाबा कहते हैं कि ये जो कर्म भोग का अनुभव होता है ये संस्कारों के आधार से होता है, और जब हम पढ़ाई, योग और धारणा के आधार से जब हम अपने संस्कार को परिवर्तन कर लेते तो कर्म भोग का अनुभव नहीं होता। अच्छा, ओम शांति।